Morning friends, welcome to study with Neelam. चलिए तो देखते हैं मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स 2022-23 के वो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके एग्जाम का पार्ट बनते हैं। इसमें MP स्पोर्ट्स का जो जीके है वो plus MP sports current affairs दोनों आपको देखने को मिलेंगे। आप एमपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एमपीपीएससी हो, एमपी पुलिस, वन रक्षक या फिर एमपी सेट हो, जितने भी आने वाले एग्ज़ाम हैं उन सभी में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। चलिए तो हम शुरू करते हैं। पहला पॉइंट, वर्ष 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो कुल पदकों की बात की जाएगी तो तब हम बोलेंगे 61 और इन कुल पदकों में 22 हमने गोल्ड जीते हैं, 16 सिल्वर जीते हैं और 23 कांस्य जीते हैं। ओके, 22 स्वर्ण, 16 सिल्वर, 23 कांस्य, टोटल हमने इकसठ पदक जीते हैं, याद रखिएगा। टेस्ट क्रिकेट में भारत के पहले कप्तान कौन थे? तो याद रखिएगा सी के नायडू। टेस्ट के जो मैच हुए थे उनमें भारत की तरफ से पहली बार कप्तान कौन बने थे? तो सी के नायडू बने थे। इंपॉर्टेंट है, इनके नाम पर एक ट्रॉफी भी होती है, सी के नायडू ट्रॉफी। ओके, तो पूछा जाता है एग्जाम में कि सी के नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो जनरली बच्चे लगाकर आते हैं हॉकी, तो वो गलत हो जाता है, किससे है? क्रिकेट से। निम्न में से किस खिलाड़ी को क्रिकेट के भीष्म पितामह के नाम से जाना जाता है? ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा सी के नायडू को कहा जाता है। मध्य प्रदेश के किस प्रसिद्ध खिलाड़ी को बुलेट या गोली कहा जाता है? तो इन खिलाड़ी का नाम है शंकर लक्ष्मण। शंकर लक्ष्मण का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है हॉकी से। हॉकी में भी ये किस पोजीशन पे थे? तो गोलकीपर की। किस जिले से आते हैं? इंदौर जिले से। ओके, यहीं पर आपके चार से पांच क्वेश्चन एक एक खिलाड़ी से तैयार हो जाते हैं। पहला क्वेश्चन तो यही है कि बुलेट और गोली के नाम से किसे जाना जाता है? तो शंकर लक्ष्मण को। शंकर लक्ष्मण का संबंध किस जिले से है? इंदौर से। शंकर लक्ष्मण का संबंध किस खेल से है? हॉकी से। शंकर लक्ष्मण का हॉकी में किस टाइप के ये खिलाड़ी थे? तो ये वही हॉकी में क्या थे? गोलकीपर थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको जरूर मिल जाता है मध्य प्रदेश के एग्जामों में। अगला देखते हैं, केरल के कोझिकोड में आयोजित टूर्नामेंट में मध्य प्रदेश के किस सलालम खिलाड़ी ने तीन स्वर्ण पदक जीते हैं? कहाँ हुआ था? कोझिकोड में, केरल के। नेशनल टूर्नामेंट था। मध्य प्रदेश के खिलाड़ी हैं, किस क्षेत्र में? सलालम के खिलाड़ी हैं। पहली चीज याद रखिए, कितने स्वर्ण पदक जीते? तीन स्वर्ण पदक जीते। नाम क्या है? शिखा चौहान। क्या नाम है? शिखा चौहान। नौका दौड़ होती है ये। अगला देखते हैं, मध्य प्रदेश के सीनियर खिलाड़ियों को किस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है? तो याद रखिएगा विक्रम अवार्ड। सीनियर खिलाड़ी मतलब 18 वर्ष से जो ऊपर के होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सीनियर खिलाड़ी। उन्हें कौन सा पदक देते हैं? तो विक्रम अवार्ड। मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध खिलाड़ी, नाम याद रखिएगा क्या है? नरेंद्र हिरवानी का संबंध किस खेल से है? तो किस खेल से है नरेंद्र हिरवानी? क्रिकेट से। जन्म इनका गोरखपुर में हुआ था, ठीक है, जन्म गोरखपुर में हुआ था, लेकिन मध्य प्रदेश की तरफ से ही क्रिकेट खेलते थे। डेब्यू टेस्ट मैच में दोनों पारियों में क्या किया था इन्होंने? वेस्टइंडीज के विरुद्ध 16 विकेट लिए थे। जो दोनों पारियाँ होती हैं टेस्ट मैचेस की, उसमें इन्होंने टोटल कितने विकेट लिए थे? 16 विकेट। किस टीम के खिलाफ लिए थे? वेस्ट इंडीज के खिलाफ लिए थे। अगला देखते हैं समीर दाद। ये क्वेश्चन फेवरेट है भाई, एमपीपीएससी हो या एमपी व्यापम हो। ओके, समीर दाद का संबंध किस खेल से? हॉकी से। किस जिले से आते हैं समीर दाद? तो ये भोपाल जिले से आते हैं। मध्य प्रदेश के पर्वतारोही भावना डहरिया ने किस पर्वत की चोटी फतह की है? तो एल्ब्रुस पर्वत की। किस चोटी की फतह की है? एल्ब्रुस पर्वत की फतह की है। देखिए एग्जाम में क्या होता है, जब आपसे पूछा जाता है मध्य प्रदेश की पहली माउंट एवरेस्ट फतह करने वाली कौन है, तो भाई वो सीमा परमार है। लेकिन जनरली बच्चे क्या टिक कर देते हैं? भावना डहरिया। भावना डहरिया नहीं है। ओके, मध्य प्रदेश की पर्वतारोही भावना डहरिया का संबंध किस जिले से है? तो छिंदवाड़ा जिले से आती हैं ये। किस जिले से? छिंदवाड़ा जिले से। मध्य प्रदेश के खिलाड़ी अमिताभ विजयवर्गीय, खिलाड़ी का नाम याद रखिए, अमिताभ विजयवर्गीय किस खेल से संबंधित है? ये है आपके इंदौर जिले से। मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध खिलाड़ी का संबंध किस जिले से है? तो ये है भाई आपके इंदौर जिले से। हाल ही में राष्ट्रीय स्तर की किस बड़ी खेल प्रतियोगिता का प्रारंभ तात्या टोपे स्टेडियम भोपाल में हुआ है? पहली चीज याद रखिए, तात्या टोपे स्टेडियम कहाँ है? भोपाल में। और कौन से गेम्स शुरू हुए? खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023। ठीक है, कहाँ कौन सा संस्करण है ये याद रखिएगा, फिफ्थ संस्करण है, 2023 में संपन्न हुए, अब 2023 के सिक्स्थ वाले होंगे। मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध खिलाड़ी इमाम उर रहमान, नाम इंपॉर्टेंट है, ईमान इमाम उर रहमान किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से हैं। किस जिले से संबंधित है? मध्य प्रदेश से आते हैं इमाम उर रहमान। मध्य प्रदेश में ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम किस जिले में मिलेगा भाई आपको? तो ठाकुर रणमत सिंह जो स्टेडियम है ये आपको देखने को मिलेगा रीवा जिले में। कहाँ देखने को मिलेगा? रीवा जिले में। देश की सबसे अधिक उम्र की पर्वतारोही का नाम बताएं जिन्होंने एल्ब्रुस चोटी को फतह किया है, तो कौन है? ज्योति रात्रे हैं, तिरपन वर्ष की है और भोपाल से ही आती है। भावना डहरिया एल्ब्रुस पर्वत को फतेह किया है, लेकिन अगर सर्वाधिक उम्र की पूछें तो ज्योति रात्रे हैं, तिरपन वर्षीय और भोपाल जिले से आती हैं ये। ओके, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट फतेह किया तो कौन है? सॉरी मैं सीमा परमार बोल रही थी, मेघा परमार सीहोर से हैं ये, मेघा परमार। ओके, मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध खिलाड़ी चंदू सरवटे का संबंध किस खेल से है? तो चंदू सरवटे का संबंध है क्रिकेट से। किस खेल से आते हैं चंदू सरवटे? क्रिकेट से। किस जिले से हैं चंदू सरवटे? तो सागर से। सरवटे से सागर याद रखो और खेल से क्रिकेट याद रखो ना। चंदू किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से, और सरवटे से सागर जिले से। सचिन तेंदुलकर ने किस वर्ष, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जा चुका है ना, ग्वालियर में एक दिवसीय मैच में 200 रन बनाए थे। 2010 में रन बनाए थे। किस वर्ष? 2010 में। किस टीम के विरुद्ध? दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध। ग्वालियर में बनाए थे। कहाँ बनाए थे? ग्वालियर में बनाए थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रदेश के किस खिलाड़ी ने मास्को रूस में वुशु चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीता? तो रोहित जाधव ने। किसने जीता? रोहित जाधव। ये कहाँ से आते हैं भाई? भोपाल ज़िले से आते हैं। किस खेल से संबंधित? तो याद रखिएगा वुशु से हैं। कौन? रोहित जाधव। कहाँ जीता स्वर्ण पदक? मॉस्को कैपिटल है किसकी? रूस की। वहाँ इन्होंने जीते हैं। इंदौर में जन्मे कौन से प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी है? तो भाई राहुल द्रविड़ हैं। इन्हें द वॉल के नाम से भी जाना जाता है, दीवार कहा जाता है। Okay, मध्य प्रदेश पारसी क्रिकेट क्लब की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन 1890 में हुई थी। कहाँ हुई थी? इंदौर में हुई थी। मध्य प्रदेश क्रीड़ा परिषद का गठन किस वर्ष किया गया था? तो वर्ष 1960 में किया गया था। वर्ष 1986 में किस महिला ने, बात किसकी आ रही है? महिला की आ रही है, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है ये, टेस्ट क्रिकेट में 190 रन बनाए थे? तो याद रखिएगा संध्या अग्रवाल। संध्या अग्रवाल का संबंध किस खेल से? क्रिकेट से। किस जिले से आती हैं? इंदौर से आती है। 1986 में इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 190 रन बनाए थे। भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने कप्तान की भूमिका में किस वर्ष 219 रन की पारी खेली थी एक दिवसीय क्रिकेट मैच में? तो भाई 2011 में खेली थी। कहां पर? तो ये इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेली थी। किस टीम के विरुद्ध? तो वेस्ट इंडीज। याद रखिएगा कप्तान रहते हुए बात की जा रही कि वीरेंद्र सहवाग ने कप्तान की भूमिका में 219 रन की पारी खेली थी। तो तीन क्वेश्चन बनेंगे, किस वर्ष खेली? 2011 में खेली। कहाँ खेली? होलकर स्टेडियम इंदौर में खेली। होलकर स्टेडियम कहाँ है? इंदौर में है। किस टीम के विरुद्ध खेले? तो वेस्ट इंडीज के विरुद्ध खेले। ये सभी पॉइंट ध्यान रखिएगा। अगला है, इंदौर की किस क्रिकेट खिलाड़ी को मेलबोर्न क्रिकेट क्लब एमसीसी का सदस्य बनाया गया है? तो संध्या अग्रवाल को। किसे बनाया गया? संध्या अग्रवाल को। कहाँ है ये? ऑस्ट्रेलिया में क्रिकेट क्लब है, उसमें इन्हें शामिल किया गया है। तो ये भी याद रखिएगा किस महिला क्रिकेटर को मेलबोर्न क्रिकेट क्लब में शामिल किया गया है। संध्या अग्रवाल किस जिले, ओ सॉरी किस जिले से? इंदौर जिले से हैं। ओके, अगला है मुस्कान किरार का संबंध किस खेल से? मुस्कान किरार अभी छा रही हैं क्रिकेट खेल के क्षेत्र में, तो याद रखिएगा तीरंदाजी। ओके, मुस्कान किरार तीरंदाजी। मध्य प्रदेश की अकादमी कहाँ स्थित है? तीरंदाजी अकादमी होगा वही है ना, तीरंदाजी अकादमी, जानकारी लिखा गया हूँ। तीरंदाजी अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये जबलपुर में। कब बनी तीरंदाजी अकादमी? 2013 में स्थापित हुई है। मध्य प्रदेश की प्रथम खेल नीति किस वर्ष आई थी? मध्य प्रदेश में अभी तक कितनी खेल नीति आई है? तीन। पहली आई थी 1989 में, दूसरी आई 1994 में और तीसरी आई 2005 में। क्लियर है, याद रखिएगा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 संस्करण में मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी ने, 21 की बात हो रही है आपसे ये, ओके ध्यान रखिएगा, किस खिलाड़ी ने पोल मलखंब में स्वर्ण पदक जीता? तो सिद्धि गुप्ता। सिद्धि गुप्ता का संबंध किस खेल से? पोल मलखंब से है और इन्होंने जीता है क्या? स्वर्ण पदक। बारह पाँच स्वर्ण पदक और दो रजत पदक इन्होंने जीते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है, वर्ष 1988 में किस स्टेडियम में पहला एक दिवसीय अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैच भारत और वेस्टइंडीज के मध्य हुआ? पहले की बात हो रही तो कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर मिलेगा आपको? ग्वालियर में मिलेगा, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश की प्रसिद्ध खिलाड़ी हर्षिता तोमर का संबंध किस खेल से है? नौका दौड़ या ऐसे सेलिंग कहेंगे। और ज़िले की बात की जाए हर्षिता तोमर तो किस ज़िले से भाई? होशंगाबाद से आती हैं। मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी ने under twenty world athletics championship के लिए क्वालिफाई किया है? तो नाम याद रखिएगा, अर्जुन नाम है इनका। और किस ज़िले से आते हैं? तो ये खरगोन ज़िले के हैं। अर्जुन किस खेल से संबंधित है? एथलेट्स से। और 1500 मीटर की इन्होंने रेस 4.6 सेकंड में पूरी की थी। 4 मिनट 6 सेकंड में पूरी की थी 1500 मीटर की रेस। किसने? अर्जुन ने। किस ज़िले से आते हैं? खरगोन से आते हैं। विक्रम पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ हुए थे? तो विक्रम पुरस्कार 15 मई 1990 को प्रारंभ हुए थे। ठीक है, विक्रम अवार्ड सीनियर खिलाड़ियों को दिया जाता है जिनकी वर्ष उम्र 18 वर्ष से अधिक है। ओके, मानसिंह तोमर का संबंध मध्य प्रदेश के निम्न में से किस ज़िले से है? तो भाई मान सिंह तोमर ये हैं भाई, पान सिंह तोमर होगा इनका नाम, है ना, मान सिंह नहीं है। पान सिंह तोमर का संबंध किस ज़िले से है? तो ये मुरैना ज़िले से है और ये स्टेपल चेज के क्या थे? खिलाड़ी थे, है ना, स्टेपल चेज। याद रखिएगा पान सिंह तोमर जो क्या बन गए थे? डकैत भी बने थे। मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखंब है। मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? मलखंब है। मलखंब अकेडमी मध्य प्रदेश के किस ज़िले में है? इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। उज्जैन में है। कब बनाई गई मलखंब अकेडमी? 2018 में। मलखंब को राजकीय खेल कब घोषित किया गया? 10 अप्रैल 2013 को। राजकीय खेल बना 10 अप्रैल 2013 को। मलखंब अकेडमी बनी 2018 में। कहाँ मिलेगी? उज्जैन में मिलेगी। राजकीय खेल क्या है? मलखंब है। मलखंब कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार का होता है ये। सिद्धि गुप्ता किस मलखंब से जुड़ी हुई है? पोल मलखंब से। कितने टोटल पदक जीते? बारह पदक। ठीक है, एक होता है पोल मलखंब, एक होता है रोप मलखंब मतलब रस्सी पर, और वो एक होता है हैंगिंग मलखंब, ओके, जिसमें लटकते हैं पैरों के सहारे। वर्तमान मध्य प्रदेश में मलखंब के कितने केंद्र हैं? तो चौदह इसके केंद्र हैं। अकेडमी कहाँ मिलेगी आपको? उज्जैन में। कब बनाई गई मलखंब अकेडमी? 2018 में। मलखंब के क्षेत्र में दिया जाने वाला प्रसिद्ध पुरस्कार कौन सा है? प्रभाष जोशी पुरस्कार। वर्ष 2021 के प्रभाष जोशी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, चार पांच स्टार लगा रहे हैं इसमें, ये क्वेश्चन बनेगा। तो ये दिया गया है मुजाहिद बेग को। मुजाहिद बेग मलखंब के क्या है, रह चुके हैं, कोच रह चुके हैं। कहाँ है ये? उज्जैन में। ओके, प्रदेश के किस शहर में पहली बार राष्ट्रीय स्तर के व्हील चेयर क्रिकेट टूर्नामेंट 2022 का आयोजन किया गया? तो भोपाल में किया गया था, ध्यान रखिएगा।
अगला है, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा प्रदेश की पहली लाडली लक्ष्मी पथ का लोकार्पण 2 नवंबर 2022 को कहाँ किया गया? तो भारत माता चौराहा आपको मिलेगा भोपाल में, और उस सिटी जो स्मार्ट सिटी है उससे जुड़ा हुआ ये एक रोड जाता है, ओके, रास्ता जाता है। इसी रास्ते को क्या नाम दिया गया? लाडली लक्ष्मी पथ नाम दिया गया है, मतलब लाडली लक्ष्मी रोड, ओके। हर जिले में ऐसी रोड बनाई जाएगी मध्य प्रदेश के पूरे बावन जिलों में, ये भी ध्यान रखिएगा। मुस्कान से, मुस्कान शेख का संबंध मध्य प्रदेश के किस खेल से, किस जिले से है? मुस्कान किरार हैं जिनका संबंध किससे है भाई? तीरंदाजी से। यहाँ पर बात हो रही है मुस्कान शेख की, तो मुस्कान शेख कहाँ से हैं? शिवपुरी से हैं। इनका संबंध किस क्षेत्र से? पावर वेट लिफ्टिंग से है, और इन्होंने चैंपियनशिप जो नेशनल लेवल की तो उसमें चार पदक जीते। किसने? मुस्कान शेख ने। कंफ्यूज मत होइएगा, मुस्कान किरार तीरंदाजी से हैं और मुस्कान शेख का संबंध पावर वेट लिफ्टिंग से है। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लाडली लक्ष्मी योजना कब लॉन्च की गई थी? 2.0 का शुभारंभ कब किया गया? 2 नवंबर 2022 को किया गया है। पहली लाडली लक्ष्मी योजना का प्रारंभ कब हुआ था? 2007 में। अब स्पोर्ट्स के बाद आपको मध्य प्रदेश के जो इंपॉर्टेंट इवेंट हैं उनकी जो क्वेश्चन हमारे शुरू हो चुके हैं। एक और पार्ट आएगा MP sports का, ओके। 11 से 13 नवंबर 2022 को कृषि मेले का आयोजन किस जिले में किया गया? तो ये हुआ था मुरैना में। याद रखिएगा, कृषि मेले का आयोजन कहाँ हुआ? मुरैना में। पहली लाडली लक्ष्मी योजना कब प्रारंभ हुई थी? 2007 में। मध्य प्रदेश आयुष विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा मध्य प्रदेश के मन, खेल किस मंत्री ने की है? तो रामकिशोर कावरे ने की है। क्या खोला जाएगा? मध्य प्रदेश आयुष विश्वविद्यालय खोला जाएगा। डॉक्टर अरविंद कुमार शुक्ला को किस विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया? तो राजमाता विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय कहाँ मिलेगा? ग्वालियर में। इसके कुलपति कौन बन गए? डॉक्टर अरविंद कुमार शुक्ला बन गए। हाल ही में मध्य प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? खजुराहो में। खजुराहो किस जिले में मिलेगा? छतरपुर में आपको मिलेगा। खजुराहो 1986 में क्या बन गया था? यूनेस्को साइट्स बन गया था, ओके। अगला है मध्य प्रदेश से पहले मिस्टर इंडिया कौन बने हैं? तो मध्य प्रदेश से पहले मिस्टर इंडिया विनीत शर्मा बन गए। ये किस जिले से आते हैं मध्य प्रदेश के? तो अशोकनगर जिले से आते हैं विनीत शर्मा। आभा आईडी का संबंध निम्नलिखित योजना से किससे है? आयुष्मान भारत योजना से है आभा आईडी का संबंध। आभा आईडी बनाने में देश में दूसरा राज्य कौन सा रहा? तो हमारा मध्य प्रदेश। नवंबर 2022 में इकतालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में मध्य प्रदेश का कौन, मध्य प्रदेश ने कौन सा पदक जीता? तो कांस्य पदक जीता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय वन मेला 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? प्रति वर्ष ये भोपाल में ही आयोजित होता है, ध्यान रखिएगा। 13 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के किस जिले की पूजा ओझा, इसमें भी चार से पाँच स्टार लगा लीजिएगा लिखते समय, पैरा काइकिंग खिलाड़ी को सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसे? पूजा ओझा को। किस खेल से है? काइकिंग की खिलाड़ी हैं। तो और किस ज़िले से आती है पूजा ओझा? भिंड ज़िले से आती है। आईसीएफ वर्ल्ड पैरा के अनुसार वर्ष 2022 में इन्होंने रजत पदक जीता है। पैरा खिलाड़ी है, ध्यान रखिएगा। देश का पहला जल स्तंभ कहाँ स्थापित किया गया है? तो उज्जैन ज़िले में स्थापित किया गया है। किन जिलों के कलेक्टरों को 7 नवंबर 2022 को प्रधानमंत्री आवास योजना के उत्कृष्ट क्रियान्वयन के लिए राज्यपाल मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा सम्मानित किया गया? तो छतरपुर और बड़वानी दो ज़िले टॉप पर रहे हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के क्रियान्वयन में ध्यान रखेंगे। मध्य प्रदेश के किस शहर में blind cricket T twenty world cup 2022 का आयोजन किया गया? तो याद रखिएगा 2022 का इंदौर में किया गया। ब्लाइंड क्रिकेट कहाँ हुआ? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 इंदौर में। और व्हील चेयर क्रिकेट कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था भोपाल में। तीन नवंबर 2022 को आयोजित तीसरे नेशनल कल्चर फेस्ट में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान रहा? तो मध्य प्रदेश को तीसरा ही स्थान मिला है, ठीक है। तीन नवंबर को हुआ था तीसरा नेशनल कल्चर फेस्टिवल था और तीसरे स्थान पर मध्य प्रदेश रहा, ठीक है। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय के लिए मध्य प्रदेश को तीसरा स्थान मिला है। हाल ही में मध्य प्रदेश की पहली आयरन किड निम्न में से कौन बनी है? तो नाइसा ज्ञानचंदानी बनी है। इन्होंने सात मिनट में एक किलोमीटर की दूरी की पूरी की है और ये कहाँ से आती है? भोपाल से। ओके, तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आई होप आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करें और शेयर भी करें। ओके, और अगर आप study with neelam चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Okay friends, thanks for watching and take care.